Railway RPF sub inspector constable को लेकर दो सबसे बड़ा अपडेट, आप लोगों का एडमिट कार्ड कब से डाउनलोड होगा, कैसे करना है और साथ ही साथ जो हज़ारों के तादाद में एप्लीकेशन रिजेक्ट हुए हैं उनको क्या करना है। चलिए सीधा सीधा वीडियो को मैं शुरू करता हूं, लेकिन उससे पहले चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और वीडियो को शेयर जरूर करिएगा। आप लोगों को बता दूं, एक बार रिमाइंड करवा देता हूं एग्जाम डेट को लेकर, जो कि ऑफिशियल नोटिस आप लोगों को दिखा देता हूं। स्क्रीन पर सीधा सीधा आप लोग देख रहे हैं government of India ministry of railway recruitment board के तरफ से revised notice tentative exam date जो कि रेलवे अपलोड की थी। ठीक इसमें आप लोगों को दो नंबर पैरा में देखने मिलेगा सेन RPF zero one slash two zero two four RPF S I exam date दो दिसंबर से बारह दिसंबर तक railway RPF एसआई का एग्जाम होगा। दो दिसंबर से बारह दिसंबर तक railway RPF एसआई का एग्जाम आप लोगों का कंडक्ट कराया जाएगा। सबसे पहले एक बात क्लियर कर देना चाहता हूं, ये टेंटेटिव एग्जाम डेट है। टेंटेटिव एग्जाम शेड्यूल देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है। आ, इसको आप लोगों को 99% श्योर मानकर चलना है और इसी को लेकर तैयारी करना है। एक परसेंट चेंज भी हो सकता है क्योंकि ये टेंटेटिव एग्जाम शेड्यूल है। चलिए आप लोगों को एग्जाम डेट रिमाइंड करवा दिया हूँ। सबसे बड़ा सवाल, एप्लीकेशन स्टेटस कैसे चेक करना है, अंत में बताऊंगा। एडमिट कार्ड को लेकर बहुत सारे कैंडिडेट अभी भी एप्लीकेशन स्टेटस अपना चेक नहीं कर पा रहे हैं, तो कैसे चेक करना है आप लोगों को मैं दिखाता हूं। मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। ठीक रेलवे का जो ऑफिशियली वेबसाइट है R R B apply dot G O V dot in, इसको आप लोगों को ओपन करना है। जैसे ही ओपन करिएगा आप लोगों के सामने कुछ ऐसा इंटरफेस ऑफिशियली वेबसाइट का देखने मिलेगा, ठीक है। करना कुछ नहीं है, सिंपल फंडा, ये अप्लाई नाउ पे क्लिक करना है। जैसे ही अप्लाई नाउ पे क्लिक करते हैं, देखिए यहाँ पर क्रिएट एन अकाउंट और ऑलरेडी हैव एन अकाउंट का ऑप्शन ओपन होगा। ठीक ऑलरेडी हैव एन अकाउंट पे आप लोगों को क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करिएगा स्क्रॉल डाउन करके आप लोगों को नीचे आना है। देखिए यहाँ पर साइन इन टू your account यानी कि कैंडिडेट लॉगिन का यहाँ ऑप्शन दिया हुआ है। अब फॉर्म फिलअप करते time registered phone number, registered email ID जो आप लोग दिए थे, ठीक वही दोनों में से कोई एक आप लोगों को यहाँ पर बैठाना है, वही आईडी है आप लोगों का। यहाँ पर मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी दोनों में से कोई एक बैठाना है और पासवर्ड जो आप लोग बनाए होंगे यहाँ पर पासवर्ड बैठाना है। बैठाने के बाद ये छोटा सा check box I am not a robot robot पे क्लिक करना है। क्लिक करते के साथ ही यहाँ पर नीचे में लॉगिन ऑप्शन है, इस लॉगिन पे क्लिक करना है। जैसे ही लॉगिन बटन पे क्लिक करते हैं आप लोगों का प्रोफाइल जो है वो ओपन हो जाएगा। ठीक जैसे ही लॉगिन बटन पे आप लोग क्लिक करते हैं आप लोगों को ऑप्शन देखने मिलेगा होम, ऑनलाइन एप्लीकेशन और एप्लीकेशन हिस्ट्री। एप्लीकेशन हिस्ट्री पे क्या करना है, आप लोगों को क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करिएगा, ठीक अभी तक जितने भी रेलवे के आप लोग फॉर्म भरे होंगे स्टेप बाय स्टेप वहाँ पर कॉलम में शो होगा। ठीक अंत में एप्लीकेशन हिस्ट्री के नीचे में आप लोगों को देखने मिलेगा, अगर एप्लीकेशन स्टेटस एक्सेप्ट रहता है तो एक्सेप्ट देखने मिलेगा, रिजेक्ट रहता है तो रिजेक्ट लिखा रहेगा और रिजेक्शन का रीज़न भी लिखा रहेगा। तो आप लोगों को कैसे चेक करना है सारा डिटेल्स बता दिया हूँ। चलिए अब हम लोग बात करते हैं सबसे बड़ा सवाल, एडमिट कार्ड कब से डाउनलोड होगा। तो 2 दिसंबर से लेकर 12 दिसंबर तक आप लोगों का जो एग्जाम कंडक्ट कराया जाएगा, कि रेलवे का नियम ही है 10 से 15 दिन पहले, एग्जाम डेट के 10 से 15 दिन पहले वो एडमिट कार्ड जारी करती है और उसी एडमिट कार्ड में एस सी एस टी का ट्रैवल पास भी इशू करती है। तो एस सी एस टी वाले अपना ट्रैवल पास जो है, यानी कि फ्री टिकट बुकिंग जो है, वो आप लोग एग्ज़ाम डेट के 10 से 15 दिन पहले जाकर कर सकते हैं। अब एडमिट कार्ड कैसे डाउनलोड करना है, सेम प्रोसेस लॉगिन करके डाउनलोड करना है। अब हिसाब से अगर हम लोग अनुमानित लगा ले 10 से 15 दिन पहले, तो 2 दिसंबर को आप लोगों का एग्ज़ाम है, यानी कि 15 नवंबर के बाद आप लोगों का एडमिट कार्ड डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। ठीक जैसे ही शुरू होगा एक वीडियो बनाऊंगा, एक अपडेट कर दूंगा और कैसे डाउनलोड करना है स्टेप बाय स्टेप आप लोगों को दिखा दूंगा। तो आशा करता हूं सारा अपडेट आप लोगों तक पहुंचा दिया हूं। लेकिन सबसे बड़ा एक अपडेट है जो कि नेक्स्ट वीडियो में दूंगा, एग्ज़ाम देते टाइम क्या-क्या मैंडेटरी डॉक्यूमेंट तैयारी करके ले जाना है। ये गलती मत करिएगा आप लोग, क्योंकि इसी में बहुत सारे स्टूडेंट गलती करते हैं और उनको एग्ज़ाम से बाहर निकाल दिया जाता है। तो फिलहाल आने वाला फर्दर अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, फॉलो करके रखें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए टॉपिक के साथ, कुछ नए अपडेट के साथ। तब तक के लिए आज का मेरा पूरा वीडियो देखने के लिए थैंक यू. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।